Hey guys, welcome back to our channel Smart Bakers. My name is Tushar. Guys, आज हम बनाएंगे वनीला एंड Butterscotch फ्लेवर वाली डिलीशियस आइसक्रीम। आप देख सकते हैं। सबसे बढ़िया बात यह है कि गाइस ये आइसक्रीम सिर्फ हाफ लीटर दूध से बनी है और क्वांटिटी में डबल हो जाती है। तो ये देखिए किस तरह से बनती है। तो इस आइसक्रीम को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने आधा लीटर दूध ले लिया है। आप फुल क्रीम दूध लीजिएगा, मैंने भी यहाँ पर फुल क्रीम दूध इस्तेमाल किया है। और इसे एक बर्तन में डाल लेंगे। उसके बाद आधे लीटर दूध में से कुछ दूध मैं अलग एक बाउल में निकाल के रख लूँगा। थोड़ा सा दूध हमने, मतलब इसका चौथाई हिस्सा हमने बाउल में निकाल लिया है। इसके बाद इसमें हम डालेंगे one T B S P G M S powder. G M S powder यहाँ पर मैंने सोलर ब्रांड का यूज़ किया है। जी एम एस पाउडर से आइसक्रीम डबल हो जाती है। इसके बाद इसमें हम डालेंगे one fourth T S P C M C powder. C M C powder guys ice cream को स्टेबल रखता है। ये भी मैंने यहाँ पर सोलर कंपनी का यूज़ किया है। और इसके बाद हम डालेंगे one and half T B S P cornflour. और इसे अच्छे से हमने फेंटना है। ये जी एम एस, सी एम सी और कॉर्नफ्लोर को दूध में अच्छे से हमें मिक्स करना है, बिल्कुल भी इनके लम्ब्स नहीं रहने चाहिए। इसके बाद हम अपने दूध को गैस पर चढ़ा देंगे और इसे उबलने देंगे। जब एक उबाला आ जाए इस तरीके से, फिर इसमें हम डाल देंगे छः बड़े चम्मच चीनी। सिक्स टी बी एस पी हमने इसमें चीनी डालनी है और फिर हमें इसे अच्छे से दूध में डिज़ोल्व करना है। इस तरीके से हिलाते रहिए और साइड में लगा हुआ दूध भी बीच में करते जाइए इस तरीके से। जब दो मिनट हो जाएं उसके बाद हमने जो वो बैटर बनाया था जी एम एस, सी एम सी और कॉर्नफ्लोर और दूध वाला, वो सारा इसमें हम डाल देंगे और फिर इसे अच्छे से फेंटेंगे, क्योंकि उस बैटर में ज़रा से भी लम्फ होंगे तो वो इसमें मिक्स हो जाएंगे। अब हमें उबाला आने के बाद इसे सिर्फ पाँच मिनट तक सीम पे पकाना है। बिल्कुल गैस की फ्लेम लो कर दीजिएगा और इसे लगातार हिलाते रहिए। सिर्फ हमें इसे पाँच मिनट ही पकाना है। इस आइसक्रीम में हमें दूध को ज़्यादा पकाना बिल्कुल भी नहीं होता। पाँच मिनट हो गए हैं और इसके बाद हम गैस को बंद कर देंगे और दूध को ठंडा होने के लिए रख देंगे और इसके ऊपर जाली लगा देंगे। जब दूध बिल्कुल ठंडा हो जाए तो हम इसे एक बर्तन में डाल देंगे। नॉर्मली जिसमें आप बर्फ़ जमाते हैं उसमें डाल दीजिएगा और इसे ओवरनाइट फ्रीज़र में जमने के लिए रख दीजिएगा। ये कम से कम सात से आठ आठ घंटे में बिल्कुल जम जाता है। ये हमारा तैयार होगा गाइस आइसक्रीम बेस। इसके बाद हम अपनी आइसक्रीम बनाएंगे। ये देखिए इस तरीके से हमारा आइसक्रीम बेस बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब हम इसके चाकू से पीसीस कट काट लेंगे, क्योंकि अब हमें इसे बीट करना है।
चाकू से काट लेने के बाद हम इसे बाउल में डालेंगे, जिस बाउल में हमें इसे बीट करना है। अब देखिएगा जितना ये मतलब बाउल हमारा भरा हुआ है क्वांटिटी में डबल होता जाएगा। अब जो ये बेस है अभी बिल्कुल अच्छे से अगर चाकू से ना कटा हो तो इसे बिल्कुल काट लीजिए ताकि इसे फेंटने में बिल्कुल भी दिक्कत ना हो। इसके पीसीस करने गाइस बहुत ज़रूरी है, नहीं तो जो हमारे बीटर्स होते हैं उनको नुकसान हो सकता है। ये लीजिए, अब हम इसे अपनी मशीन में लगा देंगे। ये देखिए इस तरीके से। आपके पास अगर नॉर्मल है तो आप नॉर्मल वाला भी यूज़ कर सकते हैं। अब सबसे पहले हम इसे कम स्पीड पर चलाएंगे धीरे धीरे। ये देखिए इस तरीके से ये धीरे धीरे सॉफ्ट होती जाएगी। आप देख सकते हैं एकदम से। अब थोड़ी थोड़ी स्पीड हम बढ़ाएंगे और ये स्मूथ होती जाएगी और क्वांटिटी में डबल आपको होती हुई दिखाई देती जाएगी। ये देखिए, और फिर इसमें हम डालेंगे स्टेज पर one third cup whipped cream. Whipped cream डालने से इसकी क्वांटिटी और बढ़ जाएगी और इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। अब हमें इसे 10 से 15 मिनट तक फेंटना है और इसी के साथ इसमें जाएगा one T S P vanilla essence. ये देखिए हमारी ये लगभग डबल हो चुकी है। मुझे इसे फेंटने में कम से कम 15 मिनट लगे हैं और आप देख सकते हैं बिल्कुल क्वांटिटी में डबल हो चुकी है। तो मुझे दो फ्लेवर्स की आइसक्रीम बनानी है, एक वनीला और Butterscotch. तो मैं वनीला के लिए ये पहले निकाल के रख दूंगा एक बाउल में। ये हमारा तैयार होगा Vanilla Icecream. ये बिल्कुल गाइस अमूल जैसी होती है ना आइसक्रीम, बिल्कुल वैसी सॉफ्ट बनती है और इसमें आइस क्रिस्टल बिल्कुल भी नहीं रहते। वो मैंने अलग से निकाली थी। अब हम इसमें हम डालेंगे Butterscotch इमल्शन। यहाँ पर मैंने एक T B S P butterscotch emulsion डाला है। गाइस इस इमल्शन में इसका Butterscotch जैसा कलर तो होता ही है, इसके साथ साथ इसमें इसमें एसेंस मिला हुआ होता है, तो आपको अलग से एसेंस डालने की ज़रूरत नहीं है। इसमें फ्लेवर और कलर दोनों आ जाते हैं। यहाँ पर मैंने ट्रोपोलाइट ब्रांड का Butterscotch इमल्शन यूज़ किया है। ये लीजिए, ये डालने के बाद हमें एक दो मिनट फिर से इसे बीट करना है और हमारा ये Butterscotch आइसक्रीम एक बार एकदम से रेडी है। अब हम इसे जमने के लिए रखेंगे। गाइस ये इमल्शन आप आसानी से ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हैं, मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब इस आइसक्रीम को हम अपने बाउल में शिफ्ट करेंगे जिसमें हमें इसे जमाना है।
ये लीजिए। और इसके बाद मैं ऊपर से कुछ चोको चिप्स डाल दूँगा। अगर आप नहीं खाते तो मत डालिएगा। और फिर इसमें हम दो चार चम्मच डालेंगे Butterscotch क्रश। ये डालने के बाद हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है। ये चोको चिप्स हमने इसी के साथ मिक्स कर देने हैं और ऊपर से थोड़े से चोको चिप्स और गार्निश के लिए डाल देंगे। और इसे हम प्लास्टिक के रैपर से रैप कर देंगे ताकि इसमें आइस क्रिस्टल ना रहे। ये लीजिए, हमारा तैयार है। अब हम अपना Vanilla Icecream लेंगे। तो इसमें हम थोड़ा सा वनीला एसेंस और डालेंगे क्योंकि उस टाइम हमने बिल्कुल एक T S P vanilla essence डाला था, लेकिन हमें वनीला फ्लेवर चाहिए तो हम थोड़ा सा और डालेंगे हाफ टी एस पी के करीब और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसके बाद इसमें हम कुछ टूटी फ्रूटी डाल देंगे। अगर आप नहीं पसंद करते तो नहीं डालिए, अगर काजू पसंद करते हैं तो वो भी डाल सकते हैं। इसे भी हम प्लास्टिक के रैपर से रैप कर देंगे इस तरीके से। तो लीजिए, हमारी दोनों फ्लेवर की आइसक्रीम जमने के लिए बिल्कुल रेडी है। सात से आठ घंटे लग जाएंगे इसे जमने के लिए। ये देखिए, इस तरीके से हमारी आइसक्रीम बिल्कुल परफेक्टली जम जाएगी। ओवरनाइट इसे रख दीजिएगा। तो सबसे पहले हम Vanilla Icecream आपको निकाल के दिखाते हैं, प्लेट में सर्व करते हैं। ये देखिए, इसमें बिल्कुल भी आइस क्रिस्टल नहीं है, बिल्कुल एकदम सॉफ्ट आइसक्रीम जमकर हमारी तैयार हुई है। और इसी के साथ हम एक स्कूप Butterscotch का भी रखेंगे, बड़ी ही आसानी से निकल जाएगी। अब हम आधा स्कूप Butterscotch और आधा स्कूप Vanilla Icecream का लेंगे। ये लीजिए, हमारी प्लेट बिल्कुल रेडी हो चुकी है लगभग। अब जो Butterscotch फ्लेवर वाली आइसक्रीम है उसके ऊपर हम एक एक चम्मच Butterscotch क्रश डालकर उसे गार्निश करेंगे। और Vanilla Icecream पर हम डालेंगे थोड़ी सी मेल्टेड चॉकलेट। यहाँ पर मैंने डार्क कंपाउंड चॉकलेट यूज़ की है और थोड़ी सी प्लेट पर भी गार्निश कर देंगे। इस तरीके से आप चॉकलेट से डिज़ाइन बना सकते हैं। ये देखिए, और एक स्कूप हम वनीला का और रख देंगे। तो लीजिए, हमारी आइसक्रीम बिल्कुल बनकर तैयार है। एकदम मार्केट जैसी आइसक्रीम बनकर तैयार होती है, एकदम डिलीशियस। सो गाइस, आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा और इसी तरह की रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you. एक बार फिर मिलते हैं नई वीडियो में।